नमस्कार दोस्तों, मैं niklesh jain chess base India के हिंदी यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जिस तरह से आप हमें अपना प्यार दे रहे हैं और अपने सुझाव हमें भेज रहे हैं, सबके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम सभी सुझावों को पढ़ रहे हैं और उन पर अमल भी ला रहे हैं। खैर, आज मैं आया हूँ एक खास मुकाबला लेके। दोस्तों, हम देख रहे थे कि पिछले कुछ दिनों से नॉर्वे चेस टूर्नामेंट चल रहा है और विश्वनाथन आनंद जी के खेलों का हम विश्लेषण लेकर के आ रहे थे और इस दौरान एक बड़ा मुकाबला हो गया और एक बड़ा परिणाम आ गया। एशियन कॉन्टिनेंटल शतरंज चैंपियनशिप जो इस समय चल रही है, चेस चैंपियनशिप चाइना में चल रही है और उसमें वर्ल्ड कप के लिए सीट्स हैं, 5 सीट्स हैं ओपन सेक्शन में, उसके लिए फाइट चल रही है। Vidit Gujrathi टूर्नामेंट में टॉप सीड है और उनसे बहुत उम्मीदें हैं थी क्योंकि विदित अभी तक वर्ल्ड कप क्वालिफाई नहीं हुए थे। इंडिया नंबर 3 है, 2700 क्लब में है। तो इस टूर्नामेंट में एज अ टॉप सीड उन्होंने शुरुआत की और उन्हें इस टूर्नामेंट में हार का सामना करना पड़ा 5वें राउंड में Praggnanandhaa के हाथों। जी हाँ, ये मैच बड़ा रोचक हुआ, कैसे हुआ उस पर हम नज़र डालेंगे। पर मैं आपको इसमें एक बात बता देता हूँ, खैर क्षमा करिएगा कि चौथे राउंड में शायद ये मुकाबला हुआ था, पाँचवें राउंड में नहीं। मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि शायद Praggnanandhaa, शायद मेरे हिसाब से जितना मुझे जानकारी है, जितने भी यंगस्टर्स हैं इनमें पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने इंडिया के जो भी लेटेस्ट टॉप 3 है उसमें से किसी को पराजित किया है क्लासिकल मुकाबले में। और रेटिंग का भी अंतर अच्छा खासा है, तकरीबन 200 के करीब है, 180 के आसपास। और ऐसा नहीं है कि Praggnanandhaa ने इससे पहले 2700 के अधिक खिलाड़ियों को शायद हराया है, मतलब अच्छा प्रदर्शन किया है उनके खिलाफ, लेकिन विदित पे जीत दिखाती है कि Praggnanandhaa जो है अब वो मैच्योर होते जा रहे हैं। तो चलिए नज़र डालते हैं इस मैच में। खैर, ये जो पोजीशन आप इस समय बोर्ड पर देख पा रहे हैं, ये पोजीशन जो है आप देख सकते हैं कि जो सफ़ेद के मोहरे हैं वो काले के मोहरों से ज़्यादा एक्टिव हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो तीन पीसेस हैं अभी एक्टिव नहीं है, सिर्फ ये बिशप और क्वीन थोड़ा एक्टिव नज़र आते हैं बोर्ड पर, जबकि वाइट के जो सारे पीसेस हैं वो कुछ ना कुछ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि कोऑर्डिनेशन थोड़ा और बेहतर होने की ज़रूरत ज़रूर है, लेकिन अगर पॉन स्ट्रक्चर की बात करें तो जो पॉन स्ट्रक्चर यहाँ पर हमें दिखता है सफ़ेद का, वो पूरा पॉन स्ट्रक्चर हमें मजबूत नज़र आता है, जबकि काले का पॉन स्ट्रक्चर देख सकते हैं आपकी तीन अलग अलग भागों में बटा हुआ है और डबल भी है पॉन। तो ये स्थिति थी। तो कंपनसेशन एक प्रकार से पोजीशन में था कि विदित के मोहरे एक्टिव थे और यहाँ पर Praggnanandhaa के लिए मोहरे नहीं खेल रहे थे उतने अच्छे, लेकिन पॉन स्ट्रक्चर ठीक था। तो अब लड़ाई किस बात की? लड़ाई इस बात की क्या Praggnanandhaa अपने मोहरे निकाल पाएंगे? अगर निकाल पाएंगे तो फिर वो विदित की जो पीसेस की एक्टिविटी है उसका कैसे सामना करेंगे। अब देखते हैं आगे हुआ क्या। ये मैं आपको एकदम शुरू से नहीं ला रहा हूँ, उस पोजीशन से ला रहा हूँ जहाँ से पोजीशन बदलना शुरू हुई। इंग्लिश ओपनिंग में मुकाबला हुआ ये। 18वीं चाल में यहाँ पर इससे पहले A6 खेला है, लास्ट मूव जो खेला है यहाँ पर ब्लैक ने। अब विदित ने यहाँ पर जवाब दिया bishop G3। Bishop G3 idea क्या है? आइडिया जरूर है कि यहाँ पर फिलहाल एक ये एक्टिव पीस नजर आता है, तो एक तो ये एक्टिव पीस और ये बाहर हो जाए, दूसरा ये बिशप उतना खास कुछ कर नहीं रहा था, तो एक अच्छा पीस ब्लैक का जो है वो कम हो जाए। ठीक है, कम तो हो गया, लेकिन बदले में क्या हुआ, एक और पॉन डबल हो गया। कमजोर नहीं हुआ, एक ओपन फाइल भी मिली निश्चित तौर पर खुलने के बाद, लेकिन एक आप देख सकते हैं कि बोर्ड पर ऑलरेडी विदित के जो है दो दो पॉन जो है वो डबल है। तो अब सारी लड़ाई इस बात की है कि क्या ब्लैक अपने तीन इन मोहरों को खेल में ला पाएगा। नाइट D7 पहला मोहरा लाने की कोशिश, विदित ने यहाँ पे खेला रुक F1। अब नाइट E5 का थ्रेट है, आप देख सकते हो कि नाइट E5 चल के क्वीन पर अटैक होगा और ये नाइट फ्री में जा सकता है। तो यहाँ पर वीकनेस पे हमला करते हुए, एक एक्टिव डिफेंस करते हुए क्वीन D3 लेकर के आए, अटैक C3 पर और क्वीन को डिफेंड भी कर लिया थ्रेट से। ओके, तो queen into B3, sorry queen B3। तो यहाँ पर उन्होंने एक चाल खेली रुक C7। ये इनडायरेक्ट एक प्रकार से एक तो डबल करने का प्रोसेस है ताकि सेंटर से ये जो पॉन स्ट्रक्चर इस पर हमला करके इसे ब्रेक किया जाए और फाइल को ओपन किया जाए, क्योंकि फिलहाल बोर्ड पर जो स्थिति है, भले विदित का पॉन स्ट्रक्चर वीक है, लेकिन जो ओपन फाइल है वो अभी वाइट के जो रुक हैं वो ब्लैक के रुक से बेटर है। तो अगर रुक को बेटर करना है तो ओपन फाइल तो करनी ही होगी बोर्ड पर, तो उसकी तैयारी। ओके, और कहीं ना कहीं F7 का जो स्क्वायर है कमजोर, उस पर एक नज़र जरूर बनी हुई है। सो रुक B D1, queen G6। यहाँ पे विदित ने खेला किंग G1। Idea शायद ये है कि अगर एंड गेम में कुछ एक्सचेंजेस होंगे अब तो किंग जो है वो जल्दी सेंटर की तरफ आ जाएगा। ठीक है, क्वीन H5 खेला। क्वीन H5 एक एक्चुअली में E5 की तैयारी है यहाँ पर, तो जवाब दिया यहाँ पर रुक D E1। Okay, तो यहाँ पर दो सेमी ओपन फाइल हैं और दोनों पे अपने रुक को जमा के रखा है, इस नाइट के हटने की देर है बस। तो रुक D E1 यहाँ पर, सॉरी क्षमा चाहूँगा, रुक D E1 ये, एंड जवाब दिया C5। तो कहीं ना कहीं से सेंटर को ब्रेक करना यहाँ पर Praggnanandhaa ने शुरू किया। C5 D5, तो विदित जितना ज़्यादा क्लोज रख सकें उतना अच्छा था उनके लिए। E into D5, रुक E7। तो ये एक पूरे पोजीशन में अचानक जो है रुक की जो एंट्री इस फाइल के खुलने के बाद हुई, तो थोड़ी सी होप I कि क्या विदित जो है कुछ यहाँ पर हासिल कर सकते हैं। लेकिन अभी भी बात वही है कि ये जो वीकनेस है उसका फ़ायदा आप कितना उठा सकते हैं। हम लगातार अपने जितने भी वीडियोस देख रहे हैं, हम इस बात पर ज़रूर सवाल उठाते रहे हैं कि हमेशा इस बात पर आपको क्वेश्चन पूछना चाहिए कि अगर कोई वीकनेस है तो क्या उसका कितना इस्तेमाल हो सकता है, मतलब उसका फ़ायदा उठा सकते हैं रियली में, और क्या वो पोटेंशियल वीकनेस रियल वीकनेस बन पाएगी। यही एक अंतर है एक बड़े ग्रैंड मास्टर्स में, स्ट्रॉन्ग खिलाड़ी में और एक कमज़ोर एमेच्योर खिलाड़ी में कि वो मौका दे देता है कमज़ोर खिलाड़ी, और बड़ा खिलाड़ी जो होता है वो डिफेंस तब तक बेहतरीन करता है जब तक कि संभव हो। यहाँ पर रुक c8 लेकर के आए। ओके, यहाँ पर जवाब दिया विदित ने c into d5। अब d6 का एक थ्रेट आ रहा है, अगली मूव में d6 का थ्रेट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर नाइट, यहाँ पर c4 एक गुड मूव खेला ताकि क्वीन का जो है कनेक्शन तोड़ दिया जाए और क्वीन को पीछे भेजा जाए, क्वीन d1। अब d6 की तैयारी, सो नाइट f6, और यहाँ पर विदित ने खेला रुक e5, queen g4, और यहाँ पर आए विदित क्वीन b1। अब ये वो लम्हा आया जहाँ पे विदित से जो है अगली कुछ चालों में गलतियाँ हुई। अभी आप देखें, अब फिर से हम अगर एक प्रकार से पोजीशन को इवेल्यूट करें तो यहाँ पर थोड़ी सी वीकनेस नज़र आ रही है। ये रुक जरूर है c4 को प्रोटेक्ट करते हुए, बट पैसिव पोजीशन में, बहुत एक्टिव पोजीशन में नहीं है। वाइट के पीसेस अभी भी अच्छे हैं, लेकिन फिलहाल इस नाइट को अभी पोस्ट नहीं मिल रहा है, और ये नाइट कहाँ हटेगा और क्या करेगा ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। तो पीसेस जरूर वाइट के भी बेहतर हैं, इस प्यादे से बहुत उम्मीद है, लेकिन आप इसको कैसे आगे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे एक रुक c5 move खेला, d5 पे अटैक करते हुए। ये वो मौका था जहाँ पर विदित ने क्वीन इंटू b6 खेला, ठीक है। नाइट d7 आ रहा था, उसके बाद भी क्वीन b6 खेला, क्योंकि विदित के दिमाग में आइडिया कुछ और था। यहाँ पर क्या खेलने का आइडिया था, यहाँ पे समथिंग लाइक क्वीन a7, तो नाइट इंटू e5 मारते, नाइट इंटू e5, अब क्वीन h5। तो आप देख सकते हैं कि एक तो सीधा सीधा f7 में प्रेशर है, और यहाँ पे एक्सचेंज बैक मिल रहा है नाइट c6 से, क्योंकि आप देख सकते हो कि c5 मर रहा है और नाइट e7 check आके c8 पे अटैक है। तो आपको कुछ इस तरीके से खेलना होगा पॉन लेकर के। और अगर हम इस स्थिति को देखें तो ये वाइट के लिए थोड़ी बेहतर ही नज़र आ रही है, क्यों, c6 पे पॉन है उसकी वजह से, ठीक है। ये खेलना चाहिए था विदित को, लेकिन विदित ने सरप्राइजिंगली क्वीन इंटू a6 ले लिया। मतलब विदित को लगा कि एक्सचेंज लेकर के जो पॉन एक्स्ट्रा है वो ले लेना ज़्यादा ठीक होगा, लेकिन यहाँ पर ये एक गलत चाल साबित हुई। और मुझे नहीं पता कि विदित से कैसे मिसकैलकुलेट हुआ या उन्होंने क्या सोचा, लेकिन यहाँ से Praggnanandhaa ने जो है वापसी कर ली गेम में, नाइट इंटू e5 मारा। अब नाइट इंटू e5, अब आप देख सकते हैं कि क्वीन पर अटैक जरूर है, पर यहाँ पे एक गुड मूव आया, क्वीन e4। रुक इंटू f7 आप मार नहीं सकते, आपको नाइट पे अटैक है तो नाइट से ही मारना होगा। लेकिन यहाँ पर एक उन्होंने मारा नाइट इंटू f7, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक बेहतर चाल थी, बेहतर चाल थी नाइट c6। एक बार फिर से जो है इस रुक को जो है वो बंद रखा जाए और रुक को चैलेंज किया जाए। अब यहाँ पर रुक e8 जाया जा सकता है, तो rook E8, sorry knight c6, rook E8, queen a7, c5 के रुक पे attack, so rook into d5, queen into f7। और ये एक स्थिति फिर भी थी कि जहाँ पर विदित जो है फाइट कर सकते थे एक्सचेंज डाउन होने के बाद भी। किंग की थोड़ी पोजीशन खराब और उनके रुक और क्वीन की अच्छी पोजीशन, और एक अतिरिक्त प्यादा आप देख सकते हैं, दो अतिरिक्त प्यादे हैं, लेकिन यहाँ पर तो खैर एक पॉइंट डबल है यहाँ पर, तो यहाँ पर मतलब दो अतिरिक्त प्यादों के साथ ये मैच खेला जा सकता था। लेकिन विदित ने यहाँ पर एक और गलती की, नाइट इंटू f7 मार दिया। इसके बाद तुरंत ही रुक f8 आया यहाँ पर Praggnanandhaa, और पोजीशन को समझ गए कि गलती हो चुकी है विदित से। यहाँ पे देखिए रुक e8 जो है ये भी एक अच्छी चाल हो सकती थी, knight into h6, g into h6, ये भी जो है विन ही है एक्चुअली में। नाइट d6 एक गलत चाल हो सकती है, जैसे कि आप देख सकते हैं क्वीन e3 check आएगा, और आप अंदर अगर जाएंगे यहाँ पर तो अगर रुक f2 आते हैं तो रुक f8 आ रहा है, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर अगर आप अंदर जाते हैं जैसे फॉर एग्जांपल this, तो आप देख सकते हैं कि डेंजर मूव आ रहा है, ये यहाँ पर गेम खत्म हो जाएगा, बैक रैंक वेट हो जाएगी आपकी। तो एनीवे, तो यहाँ पर रुक f8 आए, क्वीन e6 आना मजबूरी हो गया, क्वीन e6, fe6, रुक e8 हटे, और थोड़ी ही देर बाद जो है विदित को यहाँ पर हार स्वीकार करनी पड़ी क्योंकि उनकी ये पॉन भी नहीं बची। और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से पोजीशन बोर्ड पर आई, थोड़ा सा ट्राई किया लेकिन अल्टीमेटली ये पोजीशन बचाना जो है वो पॉसिबल नहीं है, और Vidit Gujrathi ने यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया। तो Praggnanandhaa के खेल जीवन की एक बेहद बड़ी जीत है दोस्तों। ठीक है, ये मैं कहूँगा कि यहाँ पर शायद विदित अगर और थोड़ा बेहतर खेलते तो ड्रॉ तो कम से कम यहाँ पर होती, लेकिन विदित शायद जीतने के लिए गए और मिस कर गए। खैर Praggnanandhaa के लिए एक बड़ी बात, खैर आज उन्हें अभिजीत गुप्ता ने पराजित कर दिया है। और फिलहाल मैं अभी आपको बता दूं कि फिलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि बाद में जो लोग वीडियो देखेंगे तब तक आपको परिणाम भी पता होगा। फिलहाल आज मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, अभी जो है मुरली कार्तिकेयन लीड पर चल रहे हैं और उन्होंने अलीरेजा फिरोजा के खिलाफ एक बेहतरीन क्वीन सेक्रीफाइस करके मेट की है, उस पर भी हम एक वीडियो बनाएंगे। तो ये वीडियो Praggnanandhaa के ऊपर बेहद शानदार जीत, और कहना होगा कि ये जो लड़का है, ये छोकरा आगे जा रहा है भाई धीरे धीरे, और 2700 के खिलाड़ियों को भी अगर वो चकमा दे सके, ये आसान बात नहीं है विदित जैसे खिलाड़ियों को पराजित कर देना। मैं इवन ये भी कहूँगा कि गलतियाँ होने के बाद भी उन्हें पराजित कर देना ये आसान बिल्कुल नहीं है, और ये परिपक्वता की निशानी है कि Praggnanandhaa जो है अब तेजी से आगे बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। जुड़े रहे हमसे, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी भाषी लोगों तक इसे पहुँचाएँ। हम जल्दी लौटेंगे किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।